नमस्कार दोस्तों, winterfloweringplants में बहुत सारे ऐसे पौधे होते हैं जो अप्रैल मई तक फ्लावरिंग करते रहते हैं। उसके बाद ये पौधे सूखने लगते हैं। बहुत अधिक गर्मी में ये पौधे नहीं बचते हैं। इन्हीं में से कुछ ऐसे प्लांट्स भी होते हैं जिनकी अच्छी केयर की जाए तो नेक्स्ट सीज़न के लिए भी इन्हें बचाया जा सकता है। मैं गजनिया की बात कर रहा हूँ। मेरे पास गजनिया की पाँच से छः वेराइटीज़ हैं और इनमें सभी में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। पिछले साल भी मैंने ये पौधे लगाए थे और मैंने ये पौधे नीचे ज़मीन में लगा दिए थे, जिसके कारण ये पौधे नहीं बच पाए। अब की बार मैंने इन सभी पौधों को गमलों में लगाया है। गमले की लोकेशन को हम चेंज कर सकते हैं। गजनिया के पौधों की सर्दी के मौसम में तो बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती रहती है। जैसे ही बहुत अधिक गर्मी पड़ती है तो ये पौधे फ्लावरिंग तो करते हैं मगर धीरे-धीरे सूख जाते हैं। यदि हम इनकी लोकेशन को चेंज कर पाएँ तो इन पौधों को बचाया जा सकता है। इसीलिए मैंने इन सभी पौधों को गमलों में लगाया है ताकि इनकी लोकेशन को चेंज कर पाएँ। जनवरी के महीने तक आप इन पौधों को डायरेक्ट सनलाइट वाली लोकेशन में रख सकते हैं। उसके बाद की तेज़ धूप वाली गर्मी में आप इन पौधों को बाहर ना रखें। आप इन्हें ऐसी जगह रखिए जहां एक आध घंटे की इनडायरेक्ट सनलाइट इन पौधों को मिल जाए। डायरेक्ट सनलाइट वाली लोकेशन से आप इन पौधों को बचा लें। इन पौधों में फ्लावरिंग के लिए सनलाइट की आवश्यकता होती है। धूप खिलती है तो ही इनमें फ्लावरिंग होती है। शाम के समय इनके फूल मुरझा जाते हैं और नेक्स्ट डे जब धूप दोबारा से इन पौधों पर गिरती है तो फिर से ये फूल खिल उठते हैं। इन पौधों से अधिक से अधिक फ्लावरिंग लेने के लिए इनको डायरेक्ट सनलाइट वाली लोकेशन में रख दिया जाता है। अधिक तेज़ धूप और गर्मी के कारण ही ये पौधे सूख जाते हैं। यदि हम इन पौधों को जनवरी के बाद छायादार लोकेशन में रख देते हैं और वाटरिंग कम करते हैं तो ये पौधे नेक्स्ट सीज़न के लिए भी बच जाते हैं। इन पौधों को डिवाइड करके नए-नए पौधे बनाए जा सकते हैं। इनकी मेन स्टेम के साइड से बहुत सारी स्टेम्स निकलती रहती हैं जिनको आप रूट समेत डिवाइड कर सकते हैं। इस प्रकार इस पौधे का प्रोपेगेशन किया जाए तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट हमें मिल जाता है और कोई भी पौधा ख़राब नहीं होता है। यदि आप इन पौधों से अधिक से अधिक फ्लावरिंग लेने चाहते हैं तो इनके सूखे हुए फूलों की फ्लावरिंग स्टेम को काट दें। यदि आप ऐसा नहीं करोगे तो इनके बीज बनने स्टार्ट हो जाएंगे और जब ये पौधा बीज बनाना शुरू कर देता है तो फिर अपनी ग्रोथ कम कर लेता है और फ्लावरिंग स्टेम भी बहुत ही कम निकलेंगी। यदि हम इनकी सूखी हुई फ्लावरिंग स्टेम को नीचे से काटेंगे तो और भी नई नई फ्लावरिंग स्टेम निकल कर आएंगी और ये पौधा घना बन जाएगा।
इन पौधों में अधिक से अधिक फ्लावरिंग लेने के लिए अधिक खाद डाल दी जाती है। ये भी पौधे के सूखने का मेन कारण हो जाता है, क्योंकि इसको अधिक खाद की आवश्यकता नहीं पड़ती है और बार बार इसमें खाद डालने की वजह से ये पौधा स्ट्रेस में चला जाता है और धीरे धीरे ये सूख जाता है। इसलिए यदि आपको ये पौधा नेक्स्ट सीज़न के लिए बचाना है तो इसमें खाद बिल्कुल भी नहीं डालनी है। बिना खाद या फर्टिलाइज़र के भी इसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। शुरुआत में जब आप इन पौधों को गमलों में लगाते हैं तो उसी टाइम इनका पोटिंग सॉइल तैयार करते समय इसमें खाद यूज कर लें। उसके बाद पूरे सर्दी के सीज़न में इसमें खाद डालने की आवश्यकता नहीं होगी। इन पौधों को बचाने के लिए ना तो आप इनमें अधिक पानी डालें और ना ही अधिक खाद डालनी है और ना ही इन पौधों को अधिक सनलाइट में रखना है। यदि आप इन तीन बातों को ध्यान में रख लेते हैं तो आपके ये पौधे कई सालों तक आपके गार्डन में रह सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.